नमस्कार दोस्तों, desi_classes यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले bstc counselling 2023 second list है, उसकी डेट आ चुकी है आपके, और चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीट है अभी तक आपके खाली है। सेकेंड लिस्ट है वो चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीटों पर आने वाली है और आपको तीन सौ पचास नंबर पर कॉलेज मिलने के चांसेज है। तो इस वीडियो में हम इन सभी टॉपिकों पर बात करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलते हैं विदाउट टाइम वेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके सामने दैनिक भास्कर अखबार की कटिंग दिखाई दे रही है। तो सबसे ऊपर की लाइन दिखाई दे रही है आपको डीएलडी कॉलेजों में इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ स्टूडेंट का एडमिशन, इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ स्टूडेंट ने एडमिशन किया है और अभी तक चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीट बाकी है। कितनी बाकी है? चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीट है वो रिक्त है, यानी कि खाली है। तो बता देता हूँ आगे की न्यूज़ है जो भी, राज्य के तीन सौ पिचहत्तर डीएलडी कॉलेजों में दो इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ सीटों पर प्रवेश प्रक्रिया पूरी हुई। अभी भी चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीटें रिक्त चल रही है और रिक्त सीटों पर एडमिशन के लिए सेकंड अलॉटमेंट अगले सप्ताह जारी होगा। सेकंड अलॉटमेंट सेकंड लिस्ट है वो आपको अगले सप्ताह में जारी होगी, अगले सप्ताह में आपको देखने को मिलने वाली है। आगे देखते हैं, पंजीयक शिक्षा विभागीय कार्यालय के अधिकारियों ने बताया प्री डीएलडी परीक्षा में तेईस हज़ार छः सौ चौंतीस अभ्यर्थी चयनित हुए थे। फर्स्ट लिस्ट तेईस हज़ार छः सौ चौंतीस विद्यार्थियों के लिए निकली थी, जबकि उसमें इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ विद्यार्थियों ने ही एडमिशन लिया है, यानी कि कम से कम दो हज़ार चार सौ जानों ने एडमिशन नहीं लिया। दो हज़ार चार सौ जानों ने एडमिशन नहीं लिया फर्स्ट लिस्ट में जिन्हें कॉलेज मिली उन्होंने। तो उसके पश्चात बता देता हूँ, जिसमें इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ ने कॉलेज में रिपोर्टिंग की है। चयनित अभ्यर्थियों, चयनित अभ्यर्थियों को अट्ठाईस जनवरी तक सम, तक संबंधित कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी थी। अट्ठाईस जनवरी तक उन्हें कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी थी जिन्हें फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिली है। राज्य के तीन सौ पिचहत्तर कॉलेजों में पच्चीस हज़ार आठ सौ बीस कॉलेज, पच्चीस हज़ार आठ सौ बीस सीटें निर्धारित थी, जिनमें से इक्कीस हज़ार दो सौ तिरसठ फिल हो चुकी है और चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीटें रिक्त है। चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन सीटें रिक्त है। तो सेकेंड लिस्ट में अभी का, काफ़ी लोगों को अच्छा मौका है उन्हें सेकेंड लिस्ट में कॉलेज मिलने के। तो आपको सेकेंड लिस्ट है वो जारी हो जाएगी आपके अगले सप्ताह में, और कट ऑफ है वो कितनी भी रह सकती है, कुछ को तीन सौ पचास पर भी मिल सकती है। गर्ल की बात कर रहा हूँ, पर ग-, उन गर्ल को मिलेगी जिन्होंने, जिन्होंने ऑल rajasthan किया है। जिन्होंने ऑल rajasthan किया है उन्हें कॉलेज मिलने के ज़्यादा चांसेज है, बाकियों को कम चांसेज है, क्योंकि उन्होंने जो जो कॉलेज दस से पंद्रह कॉलेज भरी थी वो कॉलेज तो फर्स्ट लिस्ट में ही फेल हो चुकी है, वो तो फर्स्ट लिस्ट में ही लोगों को मिल चुकी है, तो उन्हें कॉलेज मिलने के कम चांसेज रहते हैं। जबकि ऑल rajasthan जिन्होंने भी किया है उन्हें कॉलेज मिलने के चांसेज है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।